चलो जय हिंद दोस्तों, तो एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel exam की तैयारी पे। तो जैसा कि आप सभी लोग को पता है दोस्तों कि रोजाना रात आठ बजे हम आर्मी जीडी का एकदम लाइव क्लास लेते हैं, ठीक है, जिसमें चार सेक्शन होते हैं। पहला सेक्शन होता है सामान्य ज्ञान का, जिसमें पंद्रह प्रश्न, दूसरा होता है सामान्य विज्ञान का, जिसमें पंद्रह प्रश्न, और गणित का सेक्शन में भी केवल पंद्रह प्रश्न, और रीजनिंग के सेक्शन में पूरे पांच प्रश्न सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये आपके लिए होती है एकदम गोल्डन क्लास। यदि आप indian Army GD की परीक्षा की तैयारी कर रहे हो तो इस चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर दो, नीचे लाल बटन होगा, ठीक है, और वीडियो को जरूर लाइक करो, ठीक है। और दोस्तों सुनिए इंपॉर्टेंट बात, ठीक है, बात यह है कि जो क्वेश्चन आपसे पूछा जाए उसका आंसर आप नीचे जाके फटाक से दे दीजिए, इससे आपकी मेमोरी पावर क्या होगी, इंक्रीज होगी, ठीक है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की आर्मी जीडी की क्लास एकदम फटाक से, ठीक है। इसमें 10 से लेके, ठीक है, 5 से लेके 10 क्वेश्चन आपको Indian army question paper में देखने को मिलेंगे, जो कराएंगे आपको सुबह 8 बजे, ठीक है। तो सुबह 8 बजे ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर और शाम को मॉडल पेपर। अब बताइए कौन जाने से रोक पाएगा आपको आर्मी में, ठीक है। चलिए तो चलिए दोस्तों सबसे पहले क्वेश्चन पेपर के बारे में जान लेते हैं। दोस्तों देखिए हर एक इसमें 50 प्रश्न होते हैं, ठीक है, जैसा कि आपको पता है, और प्रत्येक एक प्रश्न होता है 2 नंबर का, यानी पूरे 100 नंबर का पेपर होता है, ठीक। और आपको टाइम ड्यूरेशन यानी समय मिलता है 1 घंटे का, ठीक है। 100 नंबर में से आप 35 नंबर ले आओगे ना तो आप हो जाओगे पास, ठीक है। पर इसमें दोस्तों कट ऑफ भी तो आता है, ठीक। तो कम से कम आपको लाना है 60 नंबर से लेके 80 नंबर के बीच में, ठीक है। तो इस वीडियो को दोस्तों यदि आप अंत तक देखोगे तो 3 से 4 क्वेश्चन ऐसे मिलेंगे आपको जो Indian Army के ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर में पूछे गए हैं, और 4 से 5 प्रश्न आपको ऐसे मिलेंगे, ठीक है, जो पूछे जाने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा दोस्तों, हर सेक्शन को हम एकदम मजेदार तरीके से सॉल्व करेंगे विद डिटेल्स के साथ। चलिए तो सामान्य ज्ञान का पहला क्वेश्चन दोस्तों आपकी स्क्रीन के सामने है। क्वेश्चन है पहला कि कारगिल युद्ध के समय भारतीय सेना के जनरल गवर्नर कौन थे, ठीक है। 4 ऑप्शन है, एक ऑप्शन राइट है, फटाक से बताइए। चलिए तो बताइए दोस्तों सबसे पहले कौन थे भारतीय के जनरल गवर्नर कारगिल युद्ध में, ठीक। तो जो बच्चे बता रहे हैं ऑप्शन नंबर ए को, यानी कि वीपी मलिक को, उनका जवाब क्या है, एकदम राइट है, ठीक है। तो बताइए दोस्तों कि जो ये युद्ध हुआ था ये कब युद्ध हुआ था, ठीक है, यानी कि कारगिल युद्ध कब हुआ था। देखिए दोस्तों 3 मई, याद नोट कर लीजिए, 3 मई से लेके 3 मई उन्नीस सौ क्या उन्नीस से लेके, ठीक है, 3 मई 1999 से लेके क्या 26 जुलाई 1999 तक क्या हुआ था, ये युद्ध चला था, ठीक है, जिसमें पाकिस्तान के 3000 सैनिक मारे गए थे, ठीक है। नोट कर लीजिए कि पाकिस्तान के 3000 सैनिक मारे गए थे और भारत के दोस्तों 527 सैनिक मारे गए थे, बाकी 2000 प्लस सैनिक क्या हुए थे, घायल हुए थे, ठीक। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों कि 1913 में बनी फिल्म, ठीक है, हरिश्चंद्र के निर्देशक कौन थे, ठीक है। चलिए तो राइट आंसर दीजिए फटाक से। ऑप्शन नंबर ए पे है डी डी डाबकरे, ठीक है, बी पे है डॉक्टर दादा साहब फाल्के और सी पे है पृथ्वीराज कपूर और डी पे है अशोक कुमार। ठीक, तो फटाक से इसका राइट आंसर दीजिए। चलिए, तो जो बच्चा दे रहा होगा ऑप्शन नंबर बी को, उनका जवाब क्या है, एकदम करेक्ट है, दादा साहब फाल्के इसके निर्देशक थे। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों कि किस देश को नील नदी का वरदान कहा जाता है? ऑप्शन नंबर ए पे है रोम, बी पे है जापान, सी पे है इजिप्ट और डी पे है फिनलैंड। ठीक, तो बताइए नील नदी का वरदान किसको कहा जाता है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि इजिप्ट। इजिप्ट का दोस्तों हिंदी में क्या बोलते हैं? मिस्र। ठीक है, क्या बोलते हैं? मिस्र। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। क्वेश्चन है कि भारतीय मानक समय डैश किस सन में आरंभ हुआ था? ठीक है, तो बताइए भारतीय मानक समय किस सन में आरंभ हुआ था? थोड़ा सा टफ क्वेश्चन है, फटाक से बताइए। जो बच्चों को नहीं पता है वो जान लें कि ऑप्शन नंबर डी यानी 1906 सन में आरंभ हुआ था भारत का मान मानक समय। और ये समय रेखा कहाँ से गुजरती है? तो ये समय रेखा गुजरती है दोस्तों नैनी से, इलाहाबाद के करीब है नैनी, ठीक, यहीं से गुजरती है यह मानक रेखा। चलिए अगला क्वेश्चन है कि पत्थर, शिला, ईंट एवं लोहे पर लिखी जानकारी डैश कहते हैं। ठीक है, जो जानकारी दोस्तों पत्थर पे, ठीक है, या फिर शिला पे या फिर ईंट लोहे पे लिखी जाती है उसको क्या कहते हैं? ठीक, राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, शिलालेख कहते हैं। ठीक है दोस्तों, यदि आपके गांव में या फिर आपके शहर में कोई भी कार्य होता है, ठीक है, कोई सड़क बनती है तो वहां पे पत्थर में लिखा जाता है, ठीक, कि पूर्व विधायक ये थे, मुख्यमंत्री ये है, ठीक है, तो उसको हम लोग शिलालेख बोलते हैं। ठीक, चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों कि जनसंख्या के हिसाब से दुनिया का सबसे बड़ा शहर कौन सा है? देखिए दोस्तों पूछा है शहर, ना कि पूछा है देश। ठीक, तो पहला ऑप्शन है टोक्यो, दूसरा है न्यूयॉर्क, कहाँ पे है? अमेरिका में। ऑप्शन नंबर सी है दिल्ली जो है इंडिया में। ठीक, तो बताइए इसका राइट आंसर। राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए यानी कि टोक्यो। ठीक, चलिए अगला क्वेश्चन बताइए। देखिए अगला क्वेश्चन है कि गौतम बुद्ध ने अपना पहला धर्म उपदेश कहाँ दिया था? ऑप्शन नंबर ए पे है पाटलिपुत्र, बी पे है वैशाली, सी पे है सारनाथ और डी पे है इनमें से कोई नहीं। तो बताइए फटाक से राइट आंसर। तो चलिए जो बच्चे बता रहे होंगे ऑप्शन नंबर सी यानी सारनाथ को, उनका जवाब एकदम करेक्ट है। आप ऐसे ही सारे प्रश्नों का आंसर लिखते रहिए। चलिए अगला प्रश्न दोस्तों कि सर्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है किसने कहा था? बताने की कोई जरूरत नहीं है दोस्तों, आप सभी लोगों से इसका आंसर हमको चाहिए। ठीक है, तो जाइए और फटाक से इसका आंसर लिखिए कि सर सर्वराज, ठीक है, मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, ये लोकमान्य तिलक ने कहा था, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका एकदम करेक्ट आंसर होगा। चलिए अगला है दोस्तों डोकलाम स्थान कहाँ पर स्थित है? डोकलाम दोस्तों काफी ज्यादा चर्चे में था क्योंकि यहाँ पे भारत और चीन की सेना आमने सामने थी। ठीक है, तो बताइए ये जगह कहाँ पे स्थित है? ऑप्शन नंबर ए पे है भूटान में, बी पे है भारत में, सी पे है चीन में, ऑप्शन नंबर डी है हमारा परम मित्र पाकिस्तान। तो बताइए चलिए जो बच्चे बता रहे हैं ऑप्शन नंबर ए यानी भूटान को, उनका जवाब एकदम करेक्ट है, ठीक। चलिए क्वेश्चन अगला कि गेटवे ऑफ इंडिया स्थित है कहाँ पे? दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता, ठीक। तो बताइए फटाक से गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, मुंबई में, ठीक। और इंडिया गेट कहाँ पे स्थित है? दिल्ली में। अब विक्टोरिया कहाँ पे स्थित है? तो ऑप्शन नंबर डी कोलकाता में, ठीक। तो सबको नोट डाउन कर लीजिएगा। चलिए क्वेश्चन है कि जीएसटी में टी शब्द का अर्थ क्या होता है, ठीक है, जीएसटी, ठीक है दोस्तों, जो भारत में कब लागू हुई थी फटाक से बताइए कि जीएसटी भारत में कब लागू हो गई थी, जिन बच्चों को आता है। चलिए तो बताते हैं, 1 जुलाई 2017 को भारत में लागू हुई थी क्या? जीएसटी, नोट कर लीजिए। और ये जीएसटी कहाँ से लिया गया था दोस्तों? तो देखिए सबसे पहले विश्व में सबसे पहले जीएसटी किस देश ने लगाया था? तो फ्रांस ने लगाया था, ठीक है। टैक्स चोरी को रोकने के लिए दोस्तों जीएसटी का प्रयोग किया जाता है, ठीक। चलिए तो पूछा है कि जीएसटी में टी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी होगा, टैक्स। और जीएसटी का फुल फॉर्म क्या होता है? देखिए होता है गुड एंड सर्विस टैक्स, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन बड़ा ही महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन है नारोरा, ठीक है, परमाणु ऊर्जा स्टेशन किस राज्य में है? ऑप्शन नंबर ए पे है बिहार, ठीक है, बी पे है उत्तर प्रदेश, सी पे है मध्य प्रदेश और डी पे है इनमें से कोई नहीं। तो बताइए फटाक से कि ये परमाणु ऊर्जा स्टेशन किस राज्य में स्थित है? तो जो बच्चे बता रहे होंगे ऑप्शन नंबर बी को यानी उत्तर प्रदेश को, उनका जवाब क्या है? एकदम करेक्ट है। अगला क्वेश्चन दोस्तों कि दुनिया का सबसे बड़ा महासागर, सॉरी महासागर नहीं दोस्तों, समुद्र कौन सा है? ठीक है, तो आप सभी लोग को पता है दोस्तों कि दुनिया का सबसे बड़ा जो समुद्र है वो है ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों कि रियर, ठीक है, एडमिरल पद किस सेना के लिए अंग है, किस सेना के अंग में है? ठीक है, तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, जल सेना, यानी कि किसमें? नेवी में, ठीक है। चलिए तो क्या हो जाएगा? जल सेना। देखिए दोस्तों अगला क्वेश्चन पे चलते हैं। चलिए तो हमारा अगला क्वेश्चन भी काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है, ठीक है। पूछा है कि मीनाक्षी मंदिर कहाँ पर स्थित है? देखिए दोस्तों ये आर्मी की परीक्षा में 3 से 4 बार प्रश्न पूछा गया मीनाक्षी मंदिर को लेके, ठीक। तो कंफ्यूज मत होइए दोस्तों, इसका नोट कर लीजिए कि मीनाक्षी मंदिर मदुराई में स्थित है, यानी ऑप्शन नंबर ए मदुराई में है। और मदुराई कहाँ पे दोस्तों? तो ये है तमिलनाडु में, ठीक है। तो कंफ्यूज नहीं होना है, मीनाक्षी मंदिर कहाँ पे है? मदुराई में, ठीक। और मदुराई कहाँ पे है? तमिलनाडु में। इसी प्रकार पूछेगा दोस्तों कि लोटस टेम्पल कहाँ पे है, तो आप बताओगे कि लोटस टेम्पल है कहाँ पे, लिखिए फटाक से, दिल्ली में, ठीक। चलिए तो 15 क्वेश्चन कंप्लीट, 12 क्वेश्चन आपका टारगेट था, टारगेट पूरा कर लिए तो वेरी गुड। चलो अब सामान्य विज्ञान का टारगेट पूरा करो, ठीक है। चलिए तो सभी बच्चे सामान्य विज्ञान पे दिमाग लगाएंगे अपना, ठीक है। चलिए क्वेश्चन है 16वां, पानी में डाला हुआ सिक्का ऊपर उठा क्यों दिखाई प्रतीत होता है? देखिए दोस्तों आपने कभी पानी में सिक्का डाला होगा ना तो बोला ऐसा लगेगा ना कि ज्यादा नीचे नहीं है ऊपर ही है, है ना।
ठीक, तो बताइए ऐसा क्यों होता है? जैसे हम पानी में हाथ ही डालते हैं तो ऐसा लगता है हाथ तो नीचे चला गया, पर ऐसा लगता है कि हाथ हमारा बहुत ज्यादा ऊपर ही है। ठीक, तो यदि आपने ऐसा नहीं किया है तो जरूर करके देखिए। ठीक, चलिए तो ऑप्शन नंबर ए पे है प्रकाश का परिवर्तन, ठीक है, परावर्तन, बी पे है प्रकाश का विचलन, ठीक है, सी पे है प्रकाश का अपरिवर्तन और डी पे है इनमें से कोई नहीं। तो देखिए दोस्तों ऐसा होता है ऑप्शन नंबर सी के कारण, ठीक है, प्रकाश का अपरिवर्तन के कारण। ठीक, चलिए तो अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा बायोगैस का मुख्य घटक है? ठीक है दोस्तों, आप सभी लोगों को पता है दोस्तों बायोगैस किस चीज से होती बनती है, गोबर से। ठीक है, तो बायोगैस का मुख्य घटक दोस्तों दो ही गैस होते हैं। ठीक, चलिए ऑप्शन है methane carbon dioxide, B option है methane carbon monodioxide, C option पे है मिथाइन कार्बन डाइऑक्साइड या फिर डी पे है ब्यूटेन और इथेन। ठीक, तो राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड इसके दो मुख्य घटक होते हैं। ठीक, कंफ्यूज नहीं होइएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है कि पहाड़ों पर चढ़ते समय वायु का दाब, देखिए दोस्तों आप माउंट एवरेस्ट पे चढ़ेंगे ना तो ऊपर जाने पे ना ऑक्सीजन लेवल कम हो जाता है। ठीक है, तो वही पूछ रहा है कि पहाड़ों पर चढ़ते समय वायु दाब बढ़ जाएगा, कम हो जाएगा या फिर अपरिवर्तित रहेगा या फिर ये सभी। ठीक, तो देखिए दोस्तों यदि आप माउंट एवरेस्ट पे चढ़ेंगे ना तो वायु का दाब कम हो जाता है। ठीक है, जिससे हमको सांस लेने में काफी ज्यादा तकलीफ होती है, इसीलिए जो पर्वतारोही होते हैं जो चढ़ते हैं, ठीक है, वो ऑक्सीजन का सिलेंडर लेके चढ़ते हैं। ठीक, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, कम हो जाता है। ठीक, चलिए अगला प्रश्न दोस्तों कि किस धातु को जीवन रक्षक धातु कहते हैं? ऑप्शन नंबर ए पे यूरेनियम, बी पे रेडियम, सी पे पारा और डी पे प्लूटोनियम। ठीक, तो बताइए किस धातु को जीवन रक्षक धातु कहते हैं? चलिए तो जो बच्चे बता रहे होंगे ऑप्शन नंबर बी को यानी रेडियम को, उनका जवाब क्या है, एकदम करेक्ट। देखिए दोस्तों इसी से जुड़ा हुआ एक और प्रश्न आ रहा है। प्रश्न दोस्तों कि भविष्य का ईंधन किसे कहते हैं, पता है? तो फटाक से लिख दीजिए कि सर हमको पता है कि भविष्य का ईंधन किसे कहते हैं। ठीक, तो देखिए दोस्तों भविष्य का ईंधन कहते हैं हाइड्रोजन को। किसको? हाइड्रोजन को। ठीक, चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों कि एक मोल में कितने कण होते हैं? ठीक है दोस्तों हम बता देते हैं इसका राइट आंसर, आप कहीं पे नोट कर लीजिए। देखिए होता है एक मोल में six point zero two ten to the power thirty twenty three कण होते हैं। ऑप्शन नंबर ए इसका एकदम करेक्ट आंसर होगा। चलिए अगला है कि प्रोटॉन का अवशेष डैश है। प्रोटीन क्या होता है, प्रोटॉन क्या होता है? ठीक है, ऑप्शन नंबर ए पे उदासीन होता है, ऋणात्मक होता है, धनात्मक होता है, इनमें से कोई नहीं। देखिए दोस्तों प्रोटॉन जो होता है वो हमेशा ऑप्शन नंबर सी यानी कि धनात्मक यानी पॉजिटिव होता है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है कि यदि एम्पिरिकल, ठीक है, सूत्र सी एच टू है तो यौगिक क्या होगा? ठीक है दोस्तों, ये केमिस्ट्री का क्वेश्चन है, ठीक है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, एल्केन होगा। ठीक है, नोट कर लीजिए, ठीक, कि सी एच टू होगा तो उसका यौगिक क्या होगा, तो आप बताएंगे एल्केन को। ठीक, चलिए अगला क्वेश्चन है कि पौधों में पाए जाने वाला एंजाइम निम्न में से किस कार्य के लिए जिम्मेदार होता है? ऑप्शन नंबर ए पे है पानी के परिवहन के लिए, ठीक है, आहार के परिवहन के लिए, आहार मतलब भोजन, ठीक है, एमिनो एसिड के परिवहन के लिए या उपयुक्त किसी के लिए नहीं। ठीक, तो देखिए दोस्तों इसका होगा right answer option number A, पानी के परिवहन के लिए एंजाइम कार्य के लिए जिम्मेदार होता है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि आहार श्रृंखला की शुरुआत के लिए निम्न में से क्या अनिवार्य है? ठीक है, आहार श्रृंखला होती है, देखिए जैसे जैसे चूहा, बता देते हैं, चूहा किसको खा जाएगा दोस्तों? चूहा खाएगा सांप को, नहीं सॉरी, सांप खा जाएगा चूहे को, सांप को कौन खाएगा? तो सांप को खा जाएगा कौन? चील। ठीक है, तो इसी को बोलते हैं दोस्तों आहार श्रृंखला। ठीक, और चूहा क्या खाएगा? फफूंदी खाएगा या फिर घास खाएगा, है ना, तो इसको बोलते हैं आहार श्रृंखला। तो पूछा है कि आहार श्रृंखला के लिए सब शुरुआत में क्या आवश्यक होता है? ठीक, तो राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, यानी कि हरे पौधे हमेशा जरूरत होंगे। जैसे हरे पौधे को खाएगा हिरन, ठीक, हिरन को कौन खाएगा? शेर खाएगा। ठीक, तो ये बन गई ना एक आहार श्रृंखला शेर की। ठीक, चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों कि देखिए ये बनाया है, बीच में दिया है गोल और लिखा है कि एन एच टू का सही रासायनिक नाम क्या होगा। ठीक, तो इसको नोट कर लीजिए दोस्तों, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, एल्कीन। ठीक, चलिए अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा अंग, ठीक है, कौन सा अंत स्रावी ग्रंथि नहीं है? ठीक है, तो राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी पेनक्रियाज। ठीक है, बाकी सभी अंतर्स्रावित ग्रंथि हैं। ठीक, चलिए अगला क्वेश्चन है कि सफेद रक्त कोशिका का मुख्य कार्य क्या होता है? ऑप्शन पढ़िए। ठीक है, पहला ऑप्शन है संक्रमण का मुकाबला, ऑक्सीजन ले जाना, ताकत देना, या इनमें से कोई नहीं। ठीक, तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, संक्रमण का मुकाबला करना। ठीक, अगला क्वेश्चन दोस्तों कि निम्न में से किसे शक्ति का भंडार कहा जाता है? पावर हाउस। ठीक है, पावर हाउस किसे कहा जाता है? ऑप्शन नंबर ए पे है माइक्रोकॉन्ड्रिया। ठीक है, तो राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर ए ही होगा। माइक्रोकॉन्ड्रिया को क्या कहा जाता है? पावर हाउस ऑफ सेल। ठीक, यहाँ पे लिखना चाहिए था कि निम्न में से किसे कोशिका के शक्ति का भंडार कहा जाता है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि माइटोकॉन्ड्रिया। ठीक, चलिए तो दोस्तों अगला क्वेश्चन भी काफी ज्यादा शानदार है, क्वेश्चन हमारे घर से जुड़ा हुआ है, ठीक है। क्वेश्चन है कि एलपीजी का पूरा नाम क्या होता है। ठीक है दोस्तों, जो गैस हम लगाते हैं ना ले आके, तो उसका पूरा नाम क्या होता है। देखिए उसमें एलपीजी गैस भरी होती है, ठीक है, तो उसी गैस का क्या पूछा है, पूरा नाम। ठीक, तो यदि आपको पता है तो बहुत बढ़िया, नहीं पता है ठीक तो बताइए, इसका राइट आंसर हम बताएंगे। ठीक है, चलिए तो इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए होगा, लिक्विड पेट्रोलियम गैस। ठीक है, याद कर लीजिए लिक्विड पेट्रोलियम गैस इसका होता है फुल फॉर्म। ठीक, यानी ऑप्शन नंबर ए क्या होगा, एकदम करेक्ट होगा। ठीक, अगला क्वेश्चन और अंतिम क्वेश्चन जीके का साइंस का। ठीक है, क्वेश्चन है कि दमा शरीर के किस अंग से संबंधित रोग है। देखिए दोस्तों दमा रोग आपने जरूर सुना होगा, ठीक है, तो बताइए ये किस चीज से संबंधित है, रक्त से हमारे, या फिर तंत्रिका तंत्र से, या फिर श्वास तंत्र से, या फिर युक्त यकृत से। ठीक है, तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, श्वास से संबंधित, यानी सांस लेने से। देखिए दोस्तों वो जो होता है मुंह में ऐसे दबा के मारते हैं तो उससे दमा लोग ठीक हो जाता है। ठीक, तो चलिए अब शुरू होता है गणित का। ठीक है दोस्तों, तो गणित के दोस्तों थोड़े से क्वेश्चन हार्ड है, पर आप इसको सॉल्व करने का जरूर ट्राई करिएगा, आपको सारे प्रश्न बनेंगे। इसके बाद रीजनिंग के प्रश्न है दोस्तों, तो वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मैथ और रीजनिंग आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो इसको अंत तक देखिए, आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। ठीक, चलिए तो शुरू करते हैं। पूछा है दोस्तों कि one eight seven three six nine किसका वर्गमूल है। एकदम आसान क्वेश्चन दोस्तों, ऑप्शन देखिए और फटाक से राइट आंसर बताइए। चलिए तो जो बच्चे बता रहे हैं ऑप्शन नंबर सी को, यानी कि एक सौ सैंतीस को, उनका जवाब क्या है, एकदम राइट है। ठीक, अगला क्वेश्चन दोस्तों हमारा कि सोलह सौ का पच्चीस प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से तीन प्रतिशत का और तीन वर्ष का मिश्र धन ज्ञात करो। तो सबसे पहले दोस्तों हम चक्रवृद्धि ब्याज दर का फॉर्मूला जानेंगे, ठीक है, कि चक्रवृद्धि ब्याज दर का फॉर्मूला क्या होता है। ठीक, तो चलिए फटाक से फॉर्मूला लिखते हैं। ठीक, चलिए देखिए दोस्तों, होता है मूलधन, यहाँ पे हो जाएगा चक्रवृद्धि ब्याज यानी कि कंपाउंड इंटरेस्ट सी आई। ठीक, होता है मूलधन गुणे कोष्टक में वन प्लस यहाँ पे क्या होता है रेट यानी कि ब्याज, ठीक, ब्याज बटा में सौ और यहाँ ऊपर होता है समय। ठीक, तो इसी पे दोस्तों हम पुट कर देंगे पूरे मान को। देखिए तो मूलधन कितना है दोस्तों, तो सोलह सौ है ना हमारा मूलधन, ठीक, गुणा कर दिए एक प्लस ब्याज कितना है पच्चीस बटा में सौ हो गया, ठीक है, और समय हमको तीन वर्ष का मिल रहा है। देखिए तो अब इसको सॉल्व कर लेंगे तो अंडर रूट में कितना आ जाएगा, अंडर रूट में आ जाएगा सौ, है ना, और यहाँ पे करेंगे तो सौ आ जाएगा, सौ और प्लस ये करें सौ का इससे भाग दिया सौ हो गया तो आ गया पच्चीस, ठीक, यानी कि आ गया एक सौ पच्चीस बटा में सौ। ठीक, तो चलिए इसको पुट कर देंगे सारे मान को। देखिए लिखेंगे कि सोलह सौ ठीक है, गुणे एक सौ पच्चीस बटा में सौ, ठीक। और इस पे क्या था, तीन का क्यूब था ना, तो इसी संख्या को क्या करेंगे, तीन बार लिखेंगे। तो देखिए सोलह सौ गुणे एक सौ पच्चीस बटा में सौ गुणे एक सौ पच्चीस बटा में सौ गुणे एक सौ पच्चीस बटा में सौ। तो फटाक से कटाएं, दो जीरो से दो जीरो ये कट गया, इससे ये कट गया तो कितना आ गया, चार आ गया, ये क्या कितना आ गया, पाँच आ गया, ठीक है। इससे ये कट गया तो ये पाँच आ गया, और ये सॉरी ये कितना हो गया, पाँच हो गया, ये हो गया चार, ठीक है। इसको इससे कटा दिए तो क्या हो गया, चार हो गया, फिर चार को इससे कटा दिए तो कितना आ गया, कट गया। तो फिर करेंगे पाँच गुणे पाँच गुणे एक सौ पच्चीस, ठीक है। तो पच्चीस गुणे करना होगा एक सौ पच्चीस। तो फटाक से इसका राइट आंसर बताइए, राइट आंसर निकल के क्या आ रहा है दोस्तों, तो आ रहा है ऑप्शन नंबर, ठीक है, ए, यानी कि तीन हजार एक सौ पच्चीस रुपये आएगा इसका राइट आंसर, ठीक। देखिए दोस्तों ये क्वेश्चन तैंतीसवां तो आपको खुद सॉल्व करना होगा, कैलकुलेशन वाला क्वेश्चन दोस्तों, तो आप इसको अपने पेन और पेपर पे जरूर से सॉल्व कर लीजिएगा, ठीक है। हाँ, इसका हम राइट आंसर बता देते हैं, ठीक। इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, यानी कि एक आएगा इसका टोटल मान, ठीक। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों कि एक से लेकर, ठीक है, सौ तक प्राकृतिक संख्याओं का माध्य क्या होगा, है ना। तो फॉर्मूला रखते हैं, ठीक। चलिए होगा, देखिए डिवाइडेड बाई टू, तो यहाँ पे कितना रख दिए दोस्तों वन, ठीक है ना, यहाँ पे हंड्रेड और प्लस वन बटा में दो, ठीक। तो इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा दोस्तों, आ जाएगा एक सौ एक बटा में दो को कटाएंगे तो कितना आ जाएगा पचास बटा में पाँच, ठीक। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक। चलिए तो ऐसे चलिए दोस्तों, तो अगला क्वेश्चन भी काफी ज्यादा शानदार है क्वेश्चन दोस्तों कि एक गोला जिसकी त्रिज्या चार दशमलव दो सेंटीमीटर है तो उसका आयतन क्या होगा, ठीक है। तो गोला के आयतन का फॉर्मूला लिखते हैं फटाक से, तो हो जाएगा गोला के आयतन का फॉर्मूला चार बटा में तीन, ठीक है, पाई और आर पे क्या हो जाएगा क्यूब, ठीक। तो चलिए फॉर्मूला रख देते हैं, चार बटा में तीन तो वैसे ही रहेगा, ठीक है। तो क्या करेंगे, चार बटा में तीन कर लिए, ठीक, और यहाँ पे तीन दशमलव चौदह कर लिया क्योंकि यहाँ पे दे दिया गया है कि पाई का वैल्यू आप इतना रखोगे तो आपका आंसर करेक्टली आएगा, ठीक है। और क्या कर देंगे, चार दशमलव दो पर पावर लगा देंगे तीन का, ठीक है। तो इसको सॉल्व करिएगा तो राइट आंसर क्या निकल के आएगा, ऑप्शन नंबर बी आएगा, ठीक। तो दोस्तों सॉल्व कर लीजिएगा जरूर, क्या वैल्यू होता है, पाँच तीन बटा में चार पाई पर क्यूब होता है, ठीक है। तो इसी को दोस्तों वैल्यू पुट कर दीजिए और राइट आंसर निकाल लीजिएगा। चलिए अगला प्रश्न दोस्तों कि सत्ताईस की संख्या का तीन दशमलव छह प्रतिशत है। देखिए दोस्तों मान लीजिए कोई भी संख्या होगी तो उसका तीन दशमलव छह प्रतिशत है ना, सत्ताईस क्या है, सत्ताईस है, तो एक प्रतिशत कितना होगा उसका, ठीक है। तो एक प्रतिशत निकालने के दोस्तों सत्ताईस बटा में तीन दशमलव छह का भाग दे देंगे, ठीक। तो अब निकालना है हमको सौ प्रतिशत का, तभी ना पता चलेगा कि वो संख्या कौन सी है। तो सत्ताईस बटा में तीन दशमलव छः गुणे सौ करेंगे, ठीक है, और कटा देंगे तो कितना राइट आंसर निकल के आएगा दोस्तों, आंसर आएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि 750, ठीक। अगला क्वेश्चन दोस्तों कि एक शंकु का आयतन का सूत्र क्या होगा। देखिए दोस्तों एकदम आसान क्वेश्चन है, पूछा एक शंकु के आयतन का सूत्र क्या होता है, ठीक। तो नोट करिए दोस्तों ऑप्शन नंबर डी यानी कि एक बटा तीन, ठीक है, एच पाई और स्क्वायर, ठीक है। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन दोस्तों कि एक आठ दो को तीन संबंधे चार संबंधे एक के अनुपात में चार भागों में विभाजित कर दिया जाता है तो गुणन न्यूनतम भाग क्या होगा। देखिए दोस्तों इनको जोड़ लेते हैं, कितना हो जाएगा, जोड़िए तेरह हो गया ना, तो तेरह बराबर कितना रख देंगे फटाक से। ऐसे क्वेश्चन दोस्तों ऐसे ही सॉल्व करेंगे, ठीक। तो एक से कटा देंगे, ठीक है, तेरह से कटा देंगे तो ये आ गया चौदह बराबर हो गया एक। तो देखिए दोस्तों एक होता है सबसे कम, तो एक का वैल्यू कितना आ गया चौदह, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका क्या होगा, एकदम राइट आंसर होगा। चलिए अगला क्वेश्चन है कि वह बिंदु जिस पर, ठीक है, त्रिभुज की तीनों माध्यिकाएं मिलती हैं उसको क्या कहते हैं, ठीक है। तो कंफ्यूज नहीं होना है दोस्तों, उसको क्या बोलते हैं, ऑप्शन नंबर ए इसका एकदम राइट आंसर होगा, उसको बोलते हैं दोस्तों केंद्रक, ठीक है। देखिए त्रिभुज है, ठीक, तो ये बोला है इसका केंद्रक क्या होगा। देखिए यहाँ से ये मिल गया, यहाँ से ये मिल गया, यहाँ से ये मिल गया, तीनों भुजाएं मिल गई ना यहाँ पे तीनों, तो इसको क्या बोलेंगे, केंद्रक बोलेंगे, ठीक। चलिए अगला क्वेश्चन है कि एक घन में एक भुजा एक सेंटीमीटर है तो उसका घन क्या होगा। एकदम आसान दोस्तों, ठीक है, राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि उपयुक्त सभी हो सकते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन भी काफी ज्यादा आसान है, गुणनफल करना है किसका, एक्स पर पावर क्यू, ठीक है, सिक्स एक्स पे स्क्वायर का और प्लस तेरह एक्स और प्लस पांच को इसको तोड़ दीजिए, जो राइट आंसर आएगा वो आपका एकदम करेक्ट हो जाएगा। इसका राइट आंसर बता देते हैं कि ऑप्शन नंबर ए होगा, ठीक है। चलिए चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन दोस्तों, बस दिखने में ज्यादा आपको बड़ा दिख रहा है पर करेंगे सॉल्व तो एकदम हल्के में हो जाएगा, ठीक है। चलिए करते हैं यदि आप डर गए हैं तो, ठीक। चलिए देखिए पहले क्या है, सब अंडर रूट में है, ठीक है। तो पहले सबसे पहले छोटे वाला अंडर रूट तोड़ेंगे ना, तो अंडर रूट में तोड़ेंगे दोस्तों तो उसका क्या कर देंगे हम, वर्गमूल। तो देखिए किसका वर्गमूल है, तो ये है दोस्तों तेरह का, ठीक है। तो तेरह बाहर आ गया, फिर क्या बचा अंडर रूट में, अभी बचा है अंडर, सॉरी ये तो बाहर आ गया ना, तेरह बाहर आ गया, ठीक, तेरह बाहर आ गया, ठीक। तो अभी अंडर रूट में क्या बचा है, सिक्सटी एट, तो इसमें क्या कर देंगे, प्लस सिक्सटी एट करेंगे, तो सिक्सटी एट को दोस्तों जब प्लस करेंगे, ठीक, तो इतने को जोड़ेंगे तो कितना आएगा, जोड़ेंगे तो आएगा एट्टी वन, ठीक है, यानी कि एट्टी वन। तो एट्टी वन किसमें है, अंडर रूट में, तो इसको निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा, है ना। चलिए तो नौ फिर से फाइंड हो गया, तो अब नौ किसमें जोड़ेंगे, तो एक सौ सोलह में नौ जोड़ दिए, ठीक है। तो एक सौ सोलह में दोस्तों नौ जोड़ेंगे तो कितना आया, आया दो सौ पच्चीस, ठीक है। अब दो सौ पच्चीस अंडर रूट में है, तो इसको अंडर रूट से निकालने के लिए कितना हो जाएगा, पंद्रह करना पड़ेगा, ठीक, क्योंकि पंद्रह का वर्ग है, है ना। तो वर्ग को अगर अंडर रूट हटाना है तो छोटा वाला वर्ग रखना पड़ेगा, ठीक। चलिए तो अब पंद्रह को दोस्तों में किसमें गुणा करेंगे, एक सौ उनतीस में पंद्रह को करेंगे तो क्या आ जाएगा, एक सौ चौवालीस, ठीक है, एक सौ चौवालीस किसमें अंडर रूट में है, तो इसका दोस्तों तोड़ेंगे तो क्या आएगा बारह, यानी बारह का वर्ग है एक सौ चौवालीस, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि एक वर्ग का भुजा दस प्रतिशत बढ़ती है तो उसका क्षेत्रफल कितना प्रतिशत बढ़ेगा। देखिए दोस्तों, किसी वर्ग की भुजा यदि दस प्रतिशत बढ़ती है ना तो उसका जो क्षेत्रफल होगा वो ग्यारह बढ़ता है, ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर बीस का एकदम राइट आंसर होगा इक्कीस परसेंट बढ़ेगी इसकी कुल क्षेत्रफल, ठीक। चलिए अगला क्वेश्चन है कि आकृति, ठीक है, आकृति दे दी गई है इसकी, इसका ट्रायंगल का, तो बोला है कि आकृति ए बी पैरेलल है, ठीक है, यानी कि समान है। ए बी देखिए यहाँ पे ए बी किसके समान है, क्यू आर के, यानी कि इसके, है ना। तो पूछा है कि ए बी की लंबाई क्या होगी, ठीक है। तो चलिए फटाक से बताइए इसका राइट आंसर, ठीक। तो जो बच्चे बता रहे होंगे इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर बताइए, बताइए ऑप्शन नंबर डी को, उनका जवाब क्या है, एकदम राइट है, ठीक है, यानी कि डेढ़ होगा इसका वैल्यू, ठीक। चलिए तो अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है कि 816 किमी की यात्रा करने के लिए एक ट्रेन, ठीक है, राजधानी से 9 घंटे अधिक लेती है, ठीक है। एक्सप्रेस ट्रेन की गति दोगुनी कर दी जाए तो राजधानी की तुलना में 4 घंटे कम समय लेती है, तो राजधानी की गति ज्ञात करिए। देखिए दोस्तों 4 घंटे कम कर देता है, ठीक है, तो आप भी आसान से एकदम 4 घंटा कम कर दीजिए, ठीक है। तो राइट आंसर आ जाएगा 48, है ना। चलिए कंफ्यूज नहीं होना है, आप सॉल्व करते हैं किसका, बुद्धिमत्ता यानी कि रीजनिंग, ठीक। चलिए तो रीजनिंग का दोस्तों क्वेश्चन बताने की जरूरत तो नहीं होती है, पर बता देते हैं इसका राइट राइट आंसर आप लोग खुद से सॉल्व करते रहिएगा, ठीक है। क्वेश्चन है कि एक सुबह रीता ने सूर्य की ओर चलना आरंभ किया, ठीक है। तो सूर्य दोस्तों किस दिशा में उगता है, तो सूर्य उगता है दोस्तों हमेशा पूरब में। देखिए दोस्तों ये होता है नक्शा, इधर होता है ईस्ट, ये हो गया वेस्ट, ये हो गया नॉर्थ, ये हो गया साउथ, ठीक। तो कौन उठता है सुबह में, रीता, और चलना शुरू करती है किस तरफ, ईस्ट की तरफ, ठीक है। कुछ दूर चलने के बाद वह अपने बाएं मुड़ जाती है और फिर मुड़ जाती है एक बार बाएं, ठीक। कुछ देर चलने के बाद वो दाएं मुड़ी, ठीक। तो अब उसका मुख किस दिशा में हुआ, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर क्या, सी, यानी कि उत्तर दिशा के तरफ वो बेचारी अभी मुंह करके खड़ी है, ठीक। चलिए अगला क्वेश्चन है कि जीरो तीन आठ पंद्रह चौबीस डैश अड़तालीस, ठीक है। तो पूछा है कि क्वेश्चन मार्क के जगह पे कौन सी संख्या होगी। देखिए दोस्तों जीरो का तो मान लीजिए जीरो हुए करेगा, ठीक है, कोई कंफ्यूजन दिक्कत की बात नहीं है, ठीक। देखिए तीन है, चार है, पंद्रह है, चौबीस है, तो कौन सी संख्या आएगी इसके जस्ट बाद? तो वो संख्या आनी है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, यानी कि पैंतीस आएगी ना, क्या आएगी? पैंतीस आएगा। ठीक, चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों कि ब्रिंजल को लिखा जाता है, ठीक है, देखिए B R I N J L को लिखा जाता है क्या? L A J N I R B. तो लेडी फिंगर को क्या, देखिए दोस्तों क्वेश्चन को पलट दिया है, ये पहले पे था बी तो इसको आखिरी पे लेके चला गया है, आर दूसरे पे था तो इसको आखिरी के दूसरे पे, ठीक है, आई तीसरे पे था तो इसको आखिरी के तीसरे पे, और एन तो एकदम सेम जगह पे था तो सेम ही जगह, और फिर पीछे की इन संख्याओं को उठा के आगे से रख दिया गया है, ठीक है। तो उसी प्रकार लेडी फिंगर है तो आर आगे आ जाएगा, ठीक है, फिर ई आगे आ, आ जाएगा, फिर जी आगे आ जाएगा, फिर एन हो जाएगा, फिर आई, फिर एफ, फिर वाई, फिर डी, फिर ए और एल। तो इसका राइट आंसर कहाँ मिल रहा है? ऑप्शन नंबर, ठीक है, सी इसका एकदम राइट आंसर मिल रहा है। ठीक, चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों कि अतिथियों का, सॉरी अतिथियों को आशा का परिचय करवाते हुए भास्कर ने कहा, ठीक है, कोई मान लीजिए मेहमान है तो आशा का परिचय करवाते हुए भास्कर ने मेहमान से कहा कि उसके पिता मेरे पिता के एकलौती पुत्र हैं। आस्कर सॉरी भा, आशा भास्कर से किस प्रकार संबंधित है? तो ठीक, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि पुत्री है उसकी। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है कि पौधा बीज, ठीक है, पौधे बीज से संबंधित है, ठीक है, तो कली किससे संबंधित होगी? तो कली होगी दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, यानी टहनी से संबंधित। तो चलिए, जिसने 50 क्वेश्चन को सॉल्व किया है तो फटाक से अपना स्कोर कमेंट कर दीजिए, ठीक है। यदि आपने इस वीडियो को यहाँ तक देखा है तो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिए, ठीक है। I really appreciate time दोस्तों, मिलते हैं आपसे अगली नेक्स्ट वीडियो में।